हाव रूफिक्स वान प्लस सेवेंटी कॉंफरेंस कॉल इश्यूस प्राब्लिम नमस्कार दोस्तों सुवागर अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने डिवाइस में कॉंफरेंस प्राबलूम सौलफ कैसे कर सकते हैं अगर कॉंफरेंस कॉल कर नहीं पा रहें कॉंफरेंस कॉल कनेक्ट ने हो पा रहें या फिर कॉन्फरेंस कॉल के रिगार्डिंग कोई भी प्राबलम आ रहें तो आप इस वीडियो को आन तक देखे आप मैं आपको बताऊंगा The solution जिसके मदद से आप अपने प्रोब्लेम को सॉल्फ कर सकते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब करते हुए बेल आइकून को क्लिक करें अगर आप ओन लाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडिय पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आपको कुछ भी कॉंफरेंस कोल के रिलेटेड प्रॉब्लम आते हैं तो मैं है सेटिंग्स सेटिंग्स अच्छे से फॉलो करना होगा और सोलूशन करना होगा पहले सोलूशन करेंगे उसके बाद सेटिंग ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आएए वैं अगर Conference को काम नहीं करते सबसे पहले जाए सेटिंग स्क्रोल ड़ॉन कीजिए उसके बाद सिस्टेम पर क्लिक कीजिए रिसेट ऑप्षिन सेलेक करके रिसेट वाइफाई मोबाइल एंड ब्लूटूट पर क्लिक करें अपना सीम सेलेक कीजिए रिसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पास्वोड भर दीजिए और यह करने के बाद आपको बेग करोगे आपको थोरा सा उपर में जाना है find out करना है apps and notifications तो उसमें जाएए उसमें जाने के बाद दोस्तों आपको see all apps पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर search करना है phone service ठीक है तो search कर लिजिए अपना phone service को यहाँ पर आप देख सकते तो on कीजिए storage में जाएए clear storage में क्लिक करके okay कर देना okay करने के बाद आपको बेक करना है make sure सारे permission इसका enabled रहे उसके बाद आपको बेक करना है डिवाइस को restart करना है ठीक है और यह करने के बाद जाए वाइफाइ नेट्रोक्स सेटिंग सिम कार्ड एन नेट्रोक्स और उसके बाद सेले किजिए preferred नेट्रोक टाइप को preferred नेट्रोक टाइप आपका सेट होना चाहिए 4G पे जैसी भी हो 4G नेट्रोक हमें चाहिए ठीक है without 4G नेट्रोक conference call पोसिबल नहीं है तो 4G नेट्रोक कनेक करे अपना सिम को open करे वॉल्ट इनेबल कर दीजिए क्योंकि वॉल्ट के बीना आप conference call नहीं कर पाऊगे तो वॉल्ट यूज कीजिए with 4G तो यह solution और सेटिंग अगर आप एक साथ फोलो करती हो तो आपका problem solve हो जाएगा conference call आप connect कर सकते हैं लेकिन उसके लिए उसके लिए आपके पास होना चाहिए दोस्तों यहाँ पर mobile विलेंस ठीक है जिससे आप कॉल कर सके और जिस भी नंबर पर आप कॉल कर रहे हो नंबर जोए विलिक्ट होना चाहिए बस ठीक है यहाँ पर कॉल वेरिंग बगर का कुई भी इश्यू नहीं होना चाहिए अगर कॉल का problem है तो इसके रिलेटेड मैंने अल्रेडी सॉलूश तो आगे सोल्यूशन करने के कुई भी जरूरत नहीं लेकिन अगर सोल्यूशन नहीं वारे तो आपको क्या करना है मोबाइल सॉफ्वेर को रीबू由 करना है यानि की मोबाइल को सेफ मोड़ पर रीबूद करना है बस यह vä bij Biology लोग है ना हो या अन्से के वादेसे कि नहीं कि तो आपको करना है मुबाइल को सेफ मोट पे रिशटर्ड कर लेना है मैं तो यह करने के बात हैं कि आपको क्या करना है चेक करके देखना है प्राबञम सुद्स है या नहीं हुआ अगर सव ज़ाता है प्राब्लेम टुठीक है अगर प्रॉब्लेम सॉल्फ नहीं नहीं होते तो जाये सेटिंग स्क्र div कीजिये सिस्टेम पर जाएं और हो डान करके सिस्टेम अपडेट पर जाके अपने मोबाइल इसाफर को आप अपको एने साथ आपको बेख करना होगा इससाथ में जाना होगा और यहाँ पर सेर्च किजिगा Corner सर्वेस और आपका जो सर्वेस हे वा है Google LLC के तरव से तो जाके उसको आप आसानी से अपडेट कर सकते हैं यह करने के बाद यहाँ पर आपका अभी एप अपडेट हो चुका है गुगल प्लेश्टोर से अपडेट कर दिया है और आपका सिस्टेम भी अपडेट हो चुका है अभी आप ट्राइ करके देखिए प्रॉल्म आ रहा है मोबाइल बहुत ज्यादा पूराना होने के बाद तो आपको जाना है सिस्टेम ठीक है रिसेट ओप्षन को सेलेक करें अपने मोबाइल को फेक्टुरी रिसेट करने के बाद आपका कॉइंफरेंस कोल का इशू फीक्स हो जाएगा ठीक है चाहे तो दो करते दोस्तों आपको यह वीडियो पसने होगा आज के लिए वस इतना ही तैंक्स पर वाचिंग